करें दिखेंगा नेडर वेबसाइट बटन कैसे बनाते हैं आगे जब आप फैन वालानाा डिजाइन करिंगे तो इसमें वेबसाइट बटन का यहां से outline color को close कर देना है उसके बाद यहां से आपने कोई भी fill color देना है उसके बाद यहां से आप लेंगे oval tool और इसको draw कर देंगे page के उपर अब इसके बाद क्या करना है आपने यहां से लेना है selection tool और यहां से shape को select करना है इसके बाद आप क्या करेंगे यहां से modify menu में जाएंगे यहां से लेने के convert to symbol और इसकी shortcut की है F8 अब हम इसे convert to symbol क्यों करेंगे ताकि जब आगे हम buttons अपने create करेंगे fan के लिए तो उस वक्त ही हमारे पास symbol के तोर पर मौझूद हो अगर delete हो जाता है तो हम symbol से इसे ले लेंगे तो यहां से convert to symbol करने के बाद आपके पास यहां पर इस तरह से आएगा window इसके अंदर आपने button का कोई भी नाम रख देना है और यहां से type में button पे click कर देना है और यहां से ok कर देंगे अब आपके पास यहां पर यह library के अंदर जो के हम window में जाके यहां से लाइबरी लेंगे और शॉर्ट कट किए Ctrl L as a symbol save हो जाएगा अब आप देखें यहां पर frames आपकी different है अब हमने क्या करना है बटन के ओपर double click करेंगे तो आपकी frame यहां पर change हो जाएगी पहले दूसरी थी अब दूसरी हो जाएगी पहले आपकी one two three इस तरह की frame थी अब आपके पास frames की name आजेंगे जो के one से लेकर four तक हैं सबसे पहले अब आप क्या करेंगे यहां सी जो frame over है इसके ओपर click करेंगे और f6 press करेंगे इसकस प्रेस किरने के बाद आपने यहां से क्या करना है अपने बटन का fill color change कर देना है उसके बाद आप क्या करेंगे较गे frame down पर click करेंगे press f6 और यहां से फिर अपनी window 000 CC बटन का एह लग layer लेनी पड़ेगी ताकि जब हम टेक्स के ओपर डिफिरंट क्याम करें या इफिरंट टाइप करना चाहें तो अलग layer पर हमगी पर हम आप एजी ली कर सकें अब इस layer 2 की frame अप पे क्लिक करेंगे और यहां से क्या करेंगे कोई भी fill color ले लेंगे उसके बाद आपने क्या करना है यह जो A बनावा नजर आ रहा है यह text tool के लाता है इसको select कर लेंगे और यहां से shape पे क्लिक करके कोई भी text type कर देंगे text को type करने के बाद आपने क्या करना है यहां से selection tool लेना है और अपने text को select कर लेना है उसके बाद आप क्या करेंगे control F3 से properties open करेंगे अब यहां properties में आके यहां से आप कोई भी अपने phone का style ले सकते हैं और अपने phone का size वगरे increase कर सकते हैं खुद भी type कर सकते हैं otherwise यहां से increase कर सकते हैं ठीक है और अगर चाहें तो बाद में color change करना चाहें तो यहां से अपने phone का color भी change कर सकते हैं और इस तरह से फिर हम इसे अपने button के उपर set कर लेंगे इसके बाद आपने क्या करना है यहां से frame over पर click करना है F6 press करेंगे और फिर क्या करना है आपने जो आपने text लिखावा होगा इसके उपर double click करेंगे और यहां पर कोई भी दूसरा text type कर देंगे वही selection tool लेंगे properties में जाके इसकी setting कर देंगे size वगएर इसका set कर देंगे उसके बाद क्या करना है frame down पर click करना है और F6 करेंगे और F6 press करने के बाद दुबारा आपने text पर double click करना है और यहां पर इसका text change कर देंगे और यहां से फिर इसका size वगएरा set कर देंगे ठीक है अब देखें हम अब frame up, over और down पर काम करेंगे इन तीन frames पर काम करेंगे अब आप क्या करेंगे page पर click करेंगे तो नीचे page की properties अपन हो जाएंगे यहां से आप page का कोई भी background वगएरा set कर सकते है इसके बाद आपने result के लिए क्या करना है control, enter, press करेंगे keyboard से तो आपके यह result आजाएगा आप देखें सामने इस तरह से move करेंगे बटन के उपर तो आपके दूसरा text और button शोगा क्लिक करेंगे तो तीसरा show होगा move किया second button and text क्लिक करेंगे तो third और बिना move किये first वाला show होगा तो यह आपका website buttons तयार होगे जो होगे हम fan में use करेंगे क्लिक करेंगे